वंदे मातरम, आप सभी का Network 10 में स्वागत है। मैं हूं Sanjay Giri Goswami. आज हम बात करेंगे भारत के नक्शे पर जिन राज्यों को आप देखते हैं, क्या आज़ादी के समय भी भारत ऐसा ही था? अगर आप ऐसा सोचते हैं तो ऐसा नहीं है, गलत है। आपको कुछ जानकारी देते हैं। 15 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को जब भारत को आज़ादी मिली तब भारत कई रियासतों में बटा हुआ था। तब देश में पाँच सौ बासठ रियासतें थी। अगर राज्य के तौर पर देखें तो भारत को ब्रिटिश इंडिया के राज्य, रियासतें, पुर्तगाल का उपनिवेश के तौर पर इसको हम बांट सकते हैं। आज़ादी के बाद इन्हें एक करना सबसे बड़ी चुनौती थी, या आज़ादी के लिए एक करना भी एक बड़ी चुनौती रही होगी। स्वतंत्रता से पहले हमारा देश पाँच सौ पैंसठ राजसी रियासतों में बटा हुआ था। तब भारत में तीन प्रकार के राज्य थे: ब्रिटिश इंडिया के राज्य रियासतें, फ्रांस का उपनिवेश या पुर्तगाल का उपनिवेश। आज़ादी के बाद पाँच सौ बासठ रियासतें भारत के अंतर्गत आई, जिन्हें भारतीय संघ के राज्य के रूप में पुनर्गठित किया गया, जबकि तीन रियासतें बहावलपुर, खैरपुर, अमरकोट पाकिस्तान में शामिल हुई। पाकिस्तान में शामिल होने वाली एक रियासत उमरकोट, जिसे तब अमरकोट कहा जाता था, उस समय यहाँ के शासक राणा अर्जुन सिंह सोंधा थे। हालांकि आज़ादी के समय हैदराबाद, जूनागढ़, भोपाल और कश्मीर भारत का हिस्सा बनने के लिए राजी नहीं हुए थे। मतलब तब यह कहा जा रहा था कि इनका भी विलय होगा, लेकिन तब तक नहीं हुआ था। उन्नीस सौ छप्पन तक ये रियासतें भी भारतीय संघ का हिस्सा बन गई और देश में चौदह राज्य, छह केंद्र शासित प्रदेश बनाए गए। आज़ादी के समय कैसा था भारत, ये इस नक्शे के जरिए आप समझने की कोशिश कीजिएगा। भारत जब आज़ाद हुआ तब भारत के नक्शे पर उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, कर्नाटक, गुजरात, हरियाणा जैसे राज्य नहीं थे। तब इन्हें अंग्रेजों द्वारा बनाए गए सेंट्रल प्रोविंस, यूनाइटेड प्रोविंस, जो कि आज का उत्तर प्रदेश है, Bombay province, central India, Madras presidency state हुआ करते थे। स्वतंत्रता के बाद भारत में मैसूर, पंजाब, मद्रास, बॉम्बे, उड़ीसा, बंगाल संयुक्त प्रांत, मध्य प्रांत, असम, राजस्थान और जम्मू कश्मीर राज्य थे। अंडमान और निकोबार द्वीप समूह, दिल्ली, लाकाद्वीप, मनिकोय और अमिंडी द्वीप समूह केंद्र शासित प्रदेश थे। उस समय केंद्र शासित प्रदेश लक्षद्वीप और अंडमान को लाकाद्वीप और मनिकोय और अमीनी दीवी द्वीप समूह के रूप में जाना जाता था। आज़ादी के पहले ही रियासतों में भारत में शामिल न होने को लेकर भी उठापटक होती रही थी और उठापटक जो थी वो शुरू भी हो चुकी थी। बहुत से नवाब, राजा रजवाड़े आज़ाद रहना चाहते थे, लेकिन त्रिपुरा की महारानी कंचन प्रभा देवी ने तेरह चौदह अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को भारत में शामिल होने के सहमति पत्र पर हस्ताक्षर कर दिए और तब एक सिलसिला शुरू हुआ कि भाई सभी को भारत में जुड़ जाना चाहिए।
उसके बाद भी भोपाल, हैदराबाद, जूनागढ़ सहित कुछ रियासतें भारत में शामिल होने पर असमंजस में थी। इससे पहले 25 जुलाई को लॉर्ड माउंटबेटन ने दिल्ली में पहली बार सभी राज रजवाड़ों की बैठक बुलाई। उसमें 75 महाराजा और नवाबों के अलावा 74 राजा महाराजाओं के प्रतिनिधि शामिल हुए थे। वहां बहुत सारे लोग विलय के पक्ष में थे और बहुत सारे लोग विलय के पक्ष में नहीं थे। बहुत सारे लोगों ने वहां कुछ बहाने भी बनाए, लेकिन उसके बाद भारत में रियासतों का विलय कर दिया। 6 मई को सरदार वल्लभ भाई पटेल ने रियासतों रजवाड़ों के विलय का जो मुश्किल काम था वो शुरू किया। उन्होंने तब के वरिष्ठ नौकरशाह वी के मेनन को गृह विभाग का मुख्य सचिव बनाकर नवाबों राजाओं से बातचीत करने का एक जिम्मा दिया और तब बातचीत शुरू की गई। सरदार पटेल ने रियासतों के वंशजों के सामने प्रिवी परसेज यानी राजशाही भत्ते के माध्यम से उन्हें आर्थिक मदद देने का प्रस्ताव रखा। आजादी के दिन तक करीब करीब सभी रियासतों ने भारत में सम्मिलित होने का निर्णय ले लिया था, क्योंकि भारत खास था, भारत सबको पसंद था। लेकिन कुछ लोग ऐसे भी थे जिन्होंने खुद को इस मुहिम से अलग रखा, मतलब वो चाहते थे कि हम आजाद रहें। 15 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को आजादी के समय देश में करीब पाँच सौ बासठ राजाओं नवाबों की रियासतें थी। सरदार वल्लभ भाई पटेल और वीपी मेनन के कूटनीतिक प्रयासों से इनका विलय हो पाया। तिनका तिनका जोड़कर जैसे चिड़िया घोंसला बनाती है, वैसे एक एक रियासत जोड़कर आधुनिक भारत की नींव रखी गई थी। आइए एक नजर डालते हैं कश्मीर, हैदराबाद, त्रावणकोर, मणिपुर, जूनागढ़, भोपाल, जोधपुर जैसे कुछ प्रमुख रियासतों पर जिनका भारत में विलय हुआ। जैसे जम्मू कश्मीर देसी रियासतों के विलय की बात हो तो जम्मू और कश्मीर के विलय की कहानी भी बड़ी महत्वपूर्ण होगी, क्योंकि जम्मू कश्मीर भारत का आज भी अभिन्न अंग है। लेकिन वो आया कैसे? रियासत के जो शासक थे महाराजा हरि सिंह थे। आज़ादी के वक्त वो ये तय नहीं कर पा रहे थे कि आखिर उन्हें क्या कदम उठाना चाहिए। वो चाहते थे कि जम्मू कश्मीर आज़ाद रहे या उनके सामने भारत या पाकिस्तान में से किसी एक का विकल्प था कि किसके साथ जाना है। लेकिन भारत के साथ उनकी बातचीत चल रही थी और महाराजा असमंजस में थे। वे जम्मू कश्मीर को स्वतंत्र देखना भी चाहते थे, लेकिन उनकी एक मंशा थी कि जम्मू कश्मीर भारत के साथ जाए। और इसी बीच अक्टूबर उन्नीस सौ सैंतालीस में पाकिस्तान के काबिली लड़ाकों ने जम्मू कश्मीर पर हमला कर दिया। हमले में पाकिस्तानी फौज भी शामिल रही। पाकिस्तानी हमले से महाराजा सतर्क हो गए और उन्होंने तत्काल भारत से बातचीत शुरू कर दी। 27 अक्टूबर उन्नीस सौ सैंतालीस को महाराजा हरि सिंह ने जम्मू कश्मीर के भारत में बिना शर्त विलय के समझौते पर दस्तखत कर दिए। भारतीय सेना ने जम्मू कश्मीर से काबिलाई जो लड़ाके थे और पाकिस्तानी जो फौज थी उसको खदेड़ दिया।
हालांकि उसी बीच संयुक्त राष्ट्र में भारत ने संघर्ष विराम का ऐलान भी कर दिया, जिस वजह से जम्मू कश्मीर का एक बड़ा हिस्सा पाकिस्तान के अवैध कब्जे में चला गया, जो हिस्सा भारत के कब्जे में होना चाहिए था। बात करते हैं हैदराबाद को लेकर। हैदराबाद भी बड़ा महत्वपूर्ण है। कश्मीर के अलावा हैदराबाद का मामला भी दिलचस्प है। वहां के निजाम राष्ट्रमंडल का सदस्य रहते हुए हैदराबाद को एक अलग देश के तौर पर देखना चाहते थे। निजाम उस वक्त भारत ही नहीं दुनिया के अमीर लोगों में से एक थे। हैदराबाद की अपनी उन्होंने एक अलग सेना भी बना रखी थी। वहां पर डाकतार विभाग भी था, रेलवे लाइन भी थी। निजाम ने रजाकारों की निजी मिलिशिया यानी प्राइवेट आर्मी भी रखी हुई थी, जिसका मुखिया कासिम राजवी था। रियासत की पिचासी फीसदी जो आबादी थी वे हिंदू थी। ज्यादातर लोग भारत में विलय के पक्ष में थे। ऐसा भी कहा जाता है कि मोहम्मद अली जिन्ना के संपर्क में हैदराबाद के निजाम थे और वे गोवा में बंदरगाह बनाने को लेकर पुर्तगाल के साथ भी बातचीत कर रहे थे। मकसद था कि वहां एक नौसैनिक अड्डा बनाया जाए और शायद यही कारण रहे होंगे कि निजाम ने उस वक्त भारत में विलय करने से इनकार कर दिया था। उन्नीस सौ सैंतालीस में निजाम और भारत सरकार में एक साल तक यथास्थिति बनाए रखने को लेकर एक समझौता हुआ। भौगोलिक समीकरण हैदराबाद के पक्ष में नहीं थे। चारों तरफ भारत और बीच में हैदराबाद के रूप में स्वतंत्र देश किसी को भी व्यावहारिक नहीं लगता था। भारत संयम के साथ यथास्थिति बरकरार रखते हुए वेट एंड वॉच की मुद्रा में था। दूसरी तरफ निजाम की जो निजी मिलिशिया थी यानी जो फौज थी और जो रजाकारों की पूरी जो टीम थी, उसने रियासत में तांडव मचाना शुरू कर दिया। वहां पर हमले, लूटपाट, अत्याचार, इस तरह की घटनाएं ज्यादा होने लगी। भारत सरकार पर सख्त कदम उठाने का दबाव बढ़ने लगा। तब सरदार पटेल का धैर्य भी जवाब दे गया। आखिरकार उन्होंने सैन्य कार्रवाई का रास्ता चुना। तेरह सितंबर उन्नीस सौ अड़तालीस को भारत ने ऑपरेशन पोलो शुरू कर दिया और पांच दिन के अंदर ही निजाम ने हार मान ली। सत्रह सितंबर को निजाम और उनकी जो प्राइवेट सेना थी उसने सरेंडर कर दिया। राजशाही पर बैन लगा दिया गया। तेईस सितंबर को निजाम ने हैदराबाद में भारत के विलय को मंजूरी दे दी, मतलब कि ऐलान कर दिया। हैदराबाद भारत का हिस्सा बन गया। बात करते हैं जूनागढ़ को लेकर। आजादी के बाद जूनागढ़ के नवाब ने ऐसा कहा जाता है कि पाकिस्तान के साथ जाने का फैसला किया था और उस समय पाकिस्तान की जो सीमाएं हैं वो भी वहां लगती नहीं थी। जूनागढ़ के नवाब की इस चालबाजी से भारत नाखुश था। उसे डर था कि अगर जूनागढ़ पाकिस्तान में गया तो रियासत में उथल-पुथल मच जाएगी, सांप्रदायिक हिंसाएं भी बढ़ सकती है। समझाने के बाद भी जब जूनागढ़ के नवाब अपने रुख पर अड़े रहे तो सरकार ने जूनागढ़ रियासत के तहत आने वाले दो छोटे राज्यों को अपने में मिला लिया। जूनागढ़ रियासत की सप्लाई बंद कर दी गई, चारों तरफ सेना लगा दी गई।
बॉम्बे में जूनागढ़ की एक अंतरिम सरकार भी गठित कर दी गई। दबाव बढ़ने के बाद जो नवाब थे वो कराची भाग गए और जूनागढ़ के भारत में विलय होने का रास्ता साफ हो गया। फरवरी 1948 में बाकायदा जनमत संग्रह कराया गया, जिसमें 90% से ज्यादा लोगों ने भारत को चुना और जूनागढ़ भारत का अभिन्न हिस्सा बन गया। बात करते हैं भोपाल को लेकर। भोपाल रियासत भी बड़ी रियासत थी और भोपाल के नवाब हमीदुल्ला ने कहा कि उनकी रियासत अलग देश के रूप में होगी। वे ऐसी रियासतों को मिलाकर एक अलग देश बनाना चाहते थे जो ना भारत में शामिल होना चाहते और जो ना पाकिस्तान में शामिल होना चाहते हो। मंसूर अली खान पटौदी यानी टाइगर पटौदी के सगे नाना थे। नवाब ने योजना के तहत 1948 में पाकिस्तान के कराची में बैंक ऑफ भोपाल की एक ब्रांच खुलवाई और वहां ऐसा बताते हैं कि वहां पर काफी पैसा भेजा गया। दिसंबर 1948 में नवाब हमीदुल्ला के खिलाफ रियासत में जन आंदोलन शुरू हुआ। उसके बाद आखिरकार सरदार पटेल को दखल देनी पड़ी और उन्होंने वीपी मेनन को दूत बनाकर भोपाल भेजा। तब जाकर 1 जून उन्नीस सौ उनचास को भोपाल का भारत में विलय हुआ और नवाब हमीदुल्ला इंग्लैंड चले गए। उनकी बड़ी बेटी आबिदा सुल्तान पाकिस्तान में चली गई। छोटी बेटी साजिदा पटौदी, जो साजिदा थी वो पटौदी खानदान की बहू थी। यहां लेते हैं एक छोटा सा ब्रेक, जल्द लौटेंगे आपके बीच। ब्रेक के बाद आपका स्वागत है। आज हम बात कर रहे हैं एक ऐसे खास प्रोग्राम को लेकर कि कैसे भारत के अंदर छोटी-छोटी रियासतें जुड़ी। बात करते हैं त्रावणकोर। 1946 आते आते साफ हो चुका था कि भारत ब्रिटिश उपनिवेश का हिस्सा नहीं रहेगा। उस वक्त त्रावणकोर के दीवान सीपी रामास्वामी इस बात पर अड़ गए कि अंग्रेजों के जाने के बाद उनका जो राज्य है वो स्वतंत्र रहेगा, मतलब उनकी जो रियासत है वो स्वतंत्र रहेगी। उन्होंने ऐलान किया कि त्रावणकोर के राजा थिरुनल बलराम वर्मा एक अलग देश के पक्ष में है। ये रियासत खनिज संपदा के मामले में समृद्ध थी। मोहम्मद अली जिन्ना खुलकर त्रावणकोर के दीवान के समर्थन में आ गए थे, जिससे कि वहां पर उनका हौसला और बढ़ गया। जिन्ना वैसे भी दक्षिण भारत में एक अलग देश की कल्पना करके बड़े खुश हो रहे थे और वो चाहते थे कि दक्षिण के अंदर एक अलग देश स्थापित हो जाए, मतलब भारत का हिस्सा ना रहे, कहीं ना कहीं उनको ऐसा लगता था। उधर त्रावणकोर की प्रजा में उनके रुख को लेकर आक्रोश बढ़ता जा रहा था। जगह जगह सीपी रामास्वामी के खिलाफ लोग विरोध कर रहे थे। जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस में उन पर जानलेवा हमला भी हुआ, जिसमें वे बाल बाल बच गए थे। इसके बाद ऐसा बोलते हैं कि त्रावणकोर के राजा का दिल बदला और उन्हें लगा कि हमें भारत के साथ ही जाना चाहिए और 30 जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस को त्रावणकोर भारत का हिस्सा बन गया। आधुनिक केरल के कई हिस्सों के अलावा तमिलनाडु के कन्याकुमारी तक त्रावणकोर है और यह बड़ा महत्वपूर्ण था। तब जाकर भारत का एक और अभिन्न अंग जुड़ा, मतलब भारत का विस्तार हुआ।
एक और रियासत जोधपुर। आज़ादी के बाद जोधपुर रियासत के राजा हनुमंत सिंह को पाकिस्तान से निमंत्रण आ रहे थे और लगातार उनको भड़काने की कोशिशें हो रही थी। हालांकि जिन्ना उन्हें कराची के बंदरगाह पर भी पूर्ण नियंत्रण देने की बात कर रहे थे, उन्हें लालच दे रहे थे, लेकिन फिर भी राजा हनुमंत सिंह पाकिस्तान की साजिश को समझ रहे थे और उन्होंने सरदार पटेल से बातचीत शुरू की। राजा हनुमंत सिंह काफी दूरदृष्टि थे, उन्हें पाकिस्तान से कई गुना ज्यादा भरोसा भारत पर था। इस तरह जोधपुर रियासत का भारत में विलय हुआ। मणिपुर, भारत जब आजाद हुआ तब मणिपुर एक स्वतंत्र रियासत थी। हालांकि बाद में मणिपुर के महाराजा ने उन्नीस सौ उनचास में अपनी रियासत का भारत में विलय का फैसला किया। इस तरह मणिपुर भारत का अभिन्न हिस्सा बना। अब बात करते हैं गोवा की। गोवा को कौन नहीं जानता, पूरी दुनिया में अपने खूबसूरत बीचों के लिए जाना जाता है। यहां हर साल लाखों की संख्या में देश से लेकर विदेशों तक सैलानी घूमने के लिए आते हैं। वैसे तो भारत को उन्नीस सौ सैंतालीस में अंग्रेजों से आज़ादी मिली थी, लेकिन क्या आपको पता है कि उस समय गोवा भारत का हिस्सा नहीं था। गोवा को देश की स्वतंत्रता के 14 साल बाद आज़ादी मिली। चलिए आपको बताते हैं कि गोवा आखिरकार कैसे भारत का हिस्सा बना। इसके पीछे इतिहास बेहद ही रोचक है। वर्ष 1510 में पहली बार पुर्तगालियों ने गोवा पर कब्जा किया और उसके बाद लगभग साढ़े चार सौ साल तक उन्होंने यहां शासन किया। 19 दिसंबर 1961 को गोवा पुर्तगालियों से आजाद हुआ, लेकिन वो इसे इतनी आसानी से छोड़ने को तैयार नहीं थे। इसके लिए भारत को सख्त रवैया अपनाना पड़ा। भारत ने आजादी के बाद पुर्तगालियों से अनुरोध किया था कि गोवा को उसे सौंप दें, लेकिन उन्होंने इस अनुरोध को ठुकरा दिया। अब गोवा को आजाद कराने के लिए भारत के पास दो ही रास्ते थे। पहला, युद्ध के जरिए गोवा पर कब्जा कर लिया जाए या फिर सत्याग्रह से इसकी आजादी की मांग की जाए। देश के पहले प्रधानमंत्री जवाहरलाल नेहरू भी दूसरा वाला विकल्प ही बेहतर समझते थे। गोवा को आजाद कराने में डॉक्टर राम मनोहर लोहिया का भी बहुत बड़ा योगदान रहा। 1946 में वो गोवा गए थे, जहां उन्होंने देखा कि गोवा के लोग परेशान हैं और वहां नागरिकों को सभा संबोधन का भी अधिकार नहीं है। लोहिया से यह सब देखा नहीं गया और उन्होंने तुरंत 200 लोगों की एक सभा बुलाई। ये बात जब पुर्तगालियों को पता चली तो उन्होंने लोहिया को दो साल के लिए कैद कर लिया, लेकिन जनता के भारी आक्रोश के कारण उन्हें बाद में छोड़ना पड़ा। हालांकि पुर्तगालियों ने पांच साल के लिए लोहिया के गोवा आने पर प्रतिबंध लगा दिया, लेकिन इसके बावजूद भी गोवा की आजादी की जो लड़ाई थी वो चलती रही। लगातार वो लड़ाई आगे बढ़ती रही। साल उन्नीस सौ इकसठ में भारत सरकार ने तब पुर्तगालियों के चुंगल से गोवा को आजाद कराने की ठानी, जब नवंबर महीने में पुर्तगाली सैनिकों ने गोवा के मछुआरों पर गोलियां चलाई, जिसमें एक मछुआरे की मौत भी हो गई। उसके बाद तो सारा खिस्सा ही बदल गया। भारत के तत्कालीन रक्षा मंत्री वी के कृष्ण मेनन और प्रधानमंत्री जवाहरलाल नेहरू ने आपातकालीन बैठक की और आखिरकार 17 दिसंबर को यह फैसला लिया गया कि गोवा को आजाद कराने के लिए वहां तीस हजार भारतीय सैनिकों को ऑपरेशन विजय के तहत भेजा जाएगा। इस ऑपरेशन में नौसेना से लेकर वायुसेना तक को भी शामिल किया गया था। भारतीय सेना की मजबूती को देखते हुए पुर्तगाल ने 36 घंटे के भीतर ही घुटने टेक दिए और गोवा छोड़ने का ऐलान कर दिया, फैसला कर दिया। 19 दिसंबर 1961 को पुर्तगाली जनरल मैनुअल एंटोनियो वसालो ए सिल्वा ने आत्मसमर्पण के दस्तावेज पर दस्तखत कर दिए। इस तरह गोवा साढ़े चार सौ साल बाद पुर्तगालियों से आजाद हो गया था और भारत का एक अभिन्न अंग बन गया। बात करते हैं पुडुचेरी की। जी हाँ, 15 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को भारत की आज़ादी के बाद सारी रियासतें तो धीरे धीरे देश का हिस्सा बन गई थी, लेकिन पुडुचेरी फ्रांसीसियों के कब्जे में था। उन्नीस सौ चौवन में इसे भारत में विलय की मांग पर आंदोलन हुए और आंदोलन बहुत तेज हुए। 7 अप्रैल को भारतीय सेना और फ्रांस के सैनिकों में टकराव हुआ, जिसमें फ्रांस के कई सैनिक मारे गए। तीन महीने बाद 9 अगस्त उन्नीस सौ चौवन को वी सुब्बैया के नेतृत्व में सभी दलों ने पूरे पुडुचेरी में अनिश्चितकालीन हड़ताल की घोषणा कर दी और फ्रांस को तत्काल जाने को कहा। उधर भारत के प्रधानमंत्री जवाहरलाल नेहरू भी फ्रांस पर दबाव बना रहे थे। आखिरकार 13 अक्टूबर उन्नीस सौ चौवन को फ्रांस के तत्कालीन प्रधानमंत्री पियरे मेंडेस फ्रांस से झुक गए और शांतिपूर्वक पुडुचेरी सौंपने को तैयार हो गए। 18 अक्टूबर उन्नीस सौ चौवन को 178 म्युनिसिपल काउंसलर्स और असेंबली प्रतिनिधियों में से 170 ने भारत के साथ विलय के पक्ष में मतदान किया। नवंबर उन्नीस सौ चौवन को पुडुचेरी का भारत में विलय हो गया। ये वो विलय थे जिनका होना बहुत ही महत्वपूर्ण भी था और ये भारत के वैसे भी खास अंग थे, वैसे भी अभिन्न अंग थे और भारत जो है वो बढ़ता भी दिखा। आजादी के बाद के वर्षों में 17 राज्य बढ़कर 29 हो गए। आपको हम नक्शे के जरिए ये भी समझा देते हैं कि कब कौन-कौन से राज्य का गठन हुआ। जम्मू एवं कश्मीर 1948, जम्मू कश्मीर के राजा हरि सिंह ने भारत में विलय के कागजातों पर हस्ताक्षर किए। 1956 में इसे भारतीय संघ का हिस्सा घोषित कर दिया गया। अगस्त 2019 में जम्मू कश्मीर का विशेष राज्य का दर्जा समाप्त करके इसे केंद्र शासित प्रदेश में परिवर्तित कर दिया गया। उत्तर प्रदेश 1950 राजनीतिक रूप से देश का सबसे महत्वपूर्ण राज्य है। ये प्रदेश उत्तर प्रदेश बनने से पहले इसको यूनाइटेड प्रोविंस के नाम से जाना जाता था, जिसमें अवध और आगरा भी शामिल थे। बिहार 1950, 22 मार्च 1912 को इस राज्य को अंग्रेजों ने बनाया था। 26 जनवरी 1950 को इसे पूर्ण राज्य का दर्जा दिया गया। साल 2000 में बिहार से विभाजित करके झारखंड नाम का एक नया राज्य बनाया गया। असम 1950, अंग्रेजों ने 1826 में असम को अपने अधिकार में लिया था। 1874 में यह बंगाल से विभाजित किया गया था। 1912 में इसे पुनर्गठित किया गया। मेघालय, नागालैंड और मिजोरम भी इसमें शामिल थे। 1950 में भारतीय राज्य बना। उड़ीसा 1950, 1 अप्रैल 1936 को अंग्रेजों ने उड़ीसा को एक अलग राज्य घोषित किया था। 1950 में भारतीय राज्य बना और 2011 में इसका नाम बदलकर ओडिशा किया गया था। तमिलनाडु ब्रिटिश शासनकाल इसे मद्रास प्रेसिडेंसी कहा जाता था। 1950 में भारतीय प्रांत बना और उन्नीस सौ उनहत्तर में इसका नाम तमिलनाडु किया गया था। आंध्र प्रदेश 1 नवंबर 1956 को इसे पूर्ण राज्य का दर्जा मिल गया था। इससे पहले यह मद्रास का हिस्सा था। 2 जून 2014 को आंध्र प्रदेश के उत्तर पश्चिम हिस्से को अलग राज्य तेलंगाना नाम दिया गया। मध्य प्रदेश, ग्वालियर, इंदौर और भोपाल रियासतों को मिलाकर मध्य प्रदेश को बनाया गया था। सन 2000 में इसे विभाजित कर छत्तीसगढ़ एक अलग राज्य इसमें से बनाया गया। केरल, त्रावणकोर, कोचीन और मालाबार को मिलाकर 1956 में केरल राज्य का गठन किया गया था। कर्नाटक 1 नवंबर 1956 को मैसूर राज्य का गठन किया गया था। 1973 में राज्य का नाम कर्नाटक कर दिया गया। महाराष्ट्र और गुजरात बॉम्बे प्रेसिडेंसी का हिस्सा थे। 1 मई 1960 को महाराष्ट्र और गुजरात को विभक्त करके दो अलग-अलग राज्य बना दिए गए। नागालैंड, असम से नगा क्षेत्र को अलग करके 1 दिसंबर उन्नीस को नागालैंड राज्य का गठन किया गया, नागालैंड राज्य बना दिया गया। पंजाब की अगर हम बात करें तो पटियाला रियासत में 8 छोटी-छोटी रियासतों को विलय करके पंजाब का गठन किया गया था। 1966 में पंजाब से हरियाणा को अलग किया गया और चंडीगढ़ को दोनों राज्यों की संयुक्त राजधानी बनाया गया। हिमाचल प्रदेश 1950 में 30 रियासतों को मिलाकर हिमाचल प्रदेश बनाया गया। 1956 में इसे केंद्र शासित प्रदेश बनाया गया था और 25 जनवरी 1971 को इसे पूर्ण राज्य बनाया गया। मणिपुर 1947 में मणिपुर को भी स्वतंत्रता प्राप्त हुई थी। 1956 में एक केंद्र शासित प्रदेश बनाया गया और 21 जनवरी 1972 को इसे पूर्ण राज्य का दर्जा मिला। मेघालय, मेघालय को असम के अंतर्गत 1970 में स्वायत्त राज्य बनाया गया था। 21 जनवरी 1972 को इसे पूर्ण राज्य का दर्जा दिया गया। त्रिपुरा, यह राज्य तीन ओर से बांग्लादेश से घिरा हुआ है। 1972 तक यह केंद्र शासित राज्य था, इसके बाद इसे पूर्ण राज्य बनाया गया। सिक्किम, यह देश का दूसरा सबसे छोटा राज्य है। 16 मई 1975 को यह भारतीय संघ का हिस्सा बना था। गोवा, भारत को स्वतंत्रता मिलने के बाद भी यह क्षेत्र पुर्तगाली आधिपत्य में था। 1961 में भारतीय सेना ने इसे मुक्त कराया और इसे केंद्र शासित क्षेत्र बनाया गया। इसी के साथ दमन और दीव भी स्वतंत्र करा लिए गए। 30 मई उन्नीस सौ सतासी को इसे पूर्ण राज्य घोषित कर दिया गया। अरुणाचल प्रदेश 1972 में अरुणाचल प्रदेश को केंद्र शासित प्रदेश बनाया गया। उन्नीस सौ सतासी में इसे पूर्ण राज्य बनाया गया और ईटानगर को इसकी राजधानी घोषित किया गया। मिजोरम, 20 फरवरी उन्नीस सौ सतासी को मिजोरम को पूर्ण राज्य का दर्जा दिया गया। इससे पहले यह असम का एक जिला था। उन्नीस सौ बहत्तर में इसे केंद्र शासित प्रदेश बनाया गया। छत्तीसगढ़, 2001 नवंबर 2000 को मध्य प्रदेश का पुनर्गठन किया गया और छत्तीसगढ़ को एक अलग राज्य बनाया गया। झारखंड, आदिवासी बहुल इस क्षेत्र को 15 नवंबर 2000 को बिहार से पृथक करके अलग राज्य बनाया गया। उत्तराखंड, उत्तरी उत्तर प्रदेश के पहाड़ी क्षेत्रों को मिलाकर यह राज्य बनाया गया था। तेलंगाना, यह देश का उनतीसवां राज्य था। आंध्र प्रदेश के कुछ जिलों को मिलाकर एक अलग राज्य तेलंगाना का गठन किया गया। 2 जून 2014 को यह पूर्ण राज्य घोषित हुआ था।
तो ये वो राज्य थे जो हम आपको बताने की कोशिश कर रहे थे कि कैसे भारत जैसा आज दिखता है उसे बनाने में किस तरीके के प्रयास हुए, किन किन रियासतों को यहाँ पर मिलाया गया और कब कब मिलाया गया। इस खास पेशकश में इतना ही। दीजिए मुझे इजाजत। जय हिंद।